Hello everyone, welcome back to another video. I hope all you guys are doing fine. So आज के वीडियो में बात करने वाले हैं आपका पटना लॉ कॉलेज के बारे में। देखिए, अभी तक आपको पता चल गया होगा कि एलएलएम का जो है मेरिट लिस्ट जो है आ चुका है और पहले जो आया था उसको हटा दिया गया है due to some reason. Just मैंने जो है वो आपका करेक्टेड जो हुआ है एलएलएम का मेरिट लिस्ट आया उसको मैंने शेयर कर दिया अपने टेलीग्राम चैनल, यहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं। और इसमें जो है मैंने वीडियो भी बना के अपलोड कर दिया, लेकिन मैंने चेक किया वेबसाइट पे दोबारा तो देखा कि यहाँ पे करेक्टेड लिस्ट जारी कर दिया गया है। तो इसी को हम लोग देखेंगे कि इसमें जो है वो क्या-क्या प्रोसेस है, इसके प्रोसेस कैसे होगा, कब होगा और इसमें जो है LLB का जो है वो कब आ सकता है। तो एलएलएम का देखिए आ चुका है, तो LLB का भी जल्द आएगा, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन फिलहाल अभी थोड़ा सा कट ऑफ वगैरह देख लेते हैं कि किस तरीके से जो है वो कट ऑफ गया है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि नौ सीट जो है वो आपका other university plus Patna university दोनों के लिए होता है, जिसमें कि चार सीट जो है अनरिजर्व है आपका एससी के लिए एक है, बीसी के लिए एक है और ईडब्ल्यूएस के लिए एक है। तो इसमें हाईएस्ट सेवेंटी फोर गया था, हाँ। तो एंट्रेंस मा, मार्क्स जो है वो यहाँ पे हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे 74 गया है और लास्ट में जो है हम लोग देख रहे हैं कि 60 तक गया है। इसमें आ, अगर मैं देखने की कोशिश करूँ तो आपका अदर यूनिवर्सिटी जैसा कुछ, हाँ यहाँ पे है, जैसे कि पटना यूनिवर्सिटी के दो स्टूडेंट हैं और बाकी जितना सात स्टूडेंट है वो अदर यूनिवर्सिटी के हैं। बाकी ग्यारह स्टूडेंट जो होते हैं वो आपके पटना यूनिवर्सिटी के ही होते हैं, दैट मीन्स कि पटना लॉ कॉलेज के। तो ये ग्यारह सीट में जो है वो जैसे कि चार का अनरिजर्व, चार सीट अनरिजर्व के लिए, दो सीट एससी के लिए, दो सीट ईबीसी के लिए और बीसी, डब्ल्यूबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए एक एक सीट होता है। तो इसमें हाईएस्ट कितना गया एंट्रेंस का मार्क्स जो है वो 61 गया है और लास्ट में जो है वो आपका 43 गया है। तो इस तरीके से जो है वो आपका गया है। आप अपने जो भी LLB वाले भी स्टूडेंट अगर देख रहे हैं तो आप देख लो कि इसका जो है कट ऑफ वगैरह कैसे जाता है, क्योंकि बीसी सीट्स इसमें रहती है और उसमें भी नौ सीट जो है वो मतलब अदर के लिए रहता है, अदर और पटना यूनिवर्सिटी, ग्यारह सीट जो है वो आपका पटना यूनिवर्सिटी के लिए रहता है। तो इस तरीके से आपका जो है वो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि कट ऑफ वगैरह जो है वो गया है और जो भी स्टूडेंट है वो जिनका सिलेक्शन हुआ है सभी दोस्तों को बहुत बहुत बधाई और जो है अपना एडमिशन करवा लीजिएगा। और आगे बात करते हैं कि कैसे जो है वो प्रोसेस आपको देखने को मिलेगी होगा। देखिए दोस्तों, ये एक जो है नोटिस है, ये मैं जल्द से जल्द शेयर कर दूंगा। इसमें जो कहा गया है कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो है वो आ चुका है, ना सिर्फ एलएलएम का और भी जो एम एड वगैरह पी एम I R जो भी है, तो इसमें जो है वो छः तारीख को ही आ गया था। और जो भी सिलेक्टेड स्टूडेंट है, देखिए क्या करना है आपको, उनको जो है आप जब अपना लॉगिन करोगे ये वेबसाइट पे या जाके अपना जो जहाँ से फॉर्म भरा था आपने, तो वहाँ पे डाउनलोड कर, वहाँ पे वहाँ से आपको अलॉटमेंट लेटर जो है वो डाउनलोड करना है और ऑनलाइन जो है एक काउंसलिंग फ़ीस होगी, छोटी सी काउंसलिंग फ़ीस होगी, वो आपको पे करनी है। तो आपको एक अलॉटमेंट लेटर और जो काउंसलिंग की जो फ़ीस होगी उसका जो है वो स्लिप जो है फिजिकल, मतलब कि उसका जो है वो निकाल कर प्रिंट आउट निकाल के वो जो है आपको, और साथ ही साथ जो भी आपके कंसर्न डिपार्टमेंट यानी कि एलएलएम है तो पटना लॉ कॉलेज में ही जो है वो आपका काउंसलिंग वगैरह होगा, उसको लेकर साथ में जितने भी Documents वगैरह हैं, जैसे कि टेंथ ट्वेल्थ आपका ग्रेजुएशन की है तो तीन साल का किए हैं या तीन साल का LLB किए हैं, जैसे भी हुआ है, पाँच साल का हुआ है या जैसे भी, वो लेकर जाना है। आपका सीएलसी वगैरह है, माइग्रेशन है तो माइग्रेशन ले लीजिएगा, कैरेक्टर सर्टिफिकेट वगैरह हो गया, फ़ोटो वगैरह है और पहचान पत्र के लिए आधार कार्ड रख लीजिए, फ़ोटो वगैरह रख लीजिए। तो ये सारी जो मतलब बेसिक है वो सब कुछ लेकर आपको पहुंच जाना है अपने डिपार्टमेंट में। तो यहाँ पे देखिए क्या कहा गया है कि साढ़े दस से लेकर साढ़े चार बजे तक है, तो दस बजे तक आराम से पहुंच जाइएगा अपने कॉलेज जो भी आपका डिपार्टमेंट है। आ, तो वहाँ पे आपका होगा डेट कब कब दी हुई है, देखिए the date of admission will be eight nine eleven, मेरे ख्याल से दस को संडे, और उसके बाद ट्वेल्व ट्वेल्व सितंबर, यानी कि आठ से लेकर बारह सितंबर तक डेट है। तो लास्ट तक वेट नहीं करना है, अगर बाहर है तो अलग बात है, लेकिन यही है तो आप जो है वो कल ही जाकर, मैं ये वीडियो जो है सात सितंबर को बना रहा हूँ, तो आठ सितंबर से ही जाके अपना एडमिशन वगैरह करवा लीजिएगा। ट्वेंटी स्टूडेंट्स हैं तो वो तो अगर ये मैं समझता हूँ कि अगर ट्वेंटी स्टूडेंट भी आ जाते हैं एक दिन में, तो एक दिन के ही अंदर जो है एडमिशन मेरे ख्याल से कंप्लीट हो जाएगा। खैर ये तो एक अलग बात है, लेकिन ये रहा एक जो है वो आपका Admission Process कि किस तरीके से होगा। I hope मैंने क्लियर कर दिया है। दूसरी बात कि LLB वाले दोस्तों का, अब देखिए एल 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 एम का जब एडमिशन हो जाएगा यानी कि बारह बारह तारीख तक, तो हम उम्मीद कर सकते हैं या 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 उससे पहले ही जो है वो आपका बारह से पहले एक नोटिस आ जाएगा और हो सकता है कि उसमें बताया जाए कि आपका नेक्स्ट एक वीक के बाद या कभी भी जो है वो आपका एडमिशन हो। तो जल्द ही जो है वो मैं समझता हूँ कि LLB का भी जो है वो Result आपका आ जाएगा और सेम प्रोसेस रहने वाला है। तो मैं ऐसा कर रहा हूँ कि LLB वाले भी स्टूडेंट ये वीडियो देख रहे होंगे, तो आ, सभी दोस्तों को चले जाना है अपना काउंसलिंग वगैरह करने के लिए। और एक और बात की गाइज़ मेरी जो <laughs> क्लासेस हैं, कॉलेजेस हैं, तो रेगुलरली चल रही है, तो हो सकता है वीडियो बनाने के क्रम में लेट हो जाए, और तो कोई भी अपडेट वगैरह होगा तो मैं आपका टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दूंगा, ठीक है। हो सकता है कि वीडियो कम ही आए, लेकिन जो भी इंपॉर्टेंट जो अपडेट होगा या आप, आपके पास भी कोई जानकारी मिलती है तो मुझे, मुझे इंस्टाग्राम I D A K R blogger पे बता दीजिएगा, मैं जो है और अन्य स्टूडेंट्स को बता दूंगा, ठीक है गाइज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, see you in the next one.